तुम्हारत जी नमोस्तू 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 हे गुरुवर, मनुष्य की प्रबल दुरबलता है कि वहाँ अपनों से अपेक्षा और उपेक्षा का भाव रखता है दोनों ऐसे ही गातक भावनाएं हैं कि जो मजबूस से मजबूस संबंदों को भी जड़ से हिला कर रख देती है तो गुरुवर, ऐसा क्या करें कि संबंदों में कमी ना आएं? अपेक्षा और उपेक्षा दोनों चीजे हैं और जीवन में होगी इससे बचा नहीं जा सकता है लेकिन, हम अगर एक लाइन खीच करके चले तो इसमें हम बहुत अच्छे से बच सकते हैं क्या? किसी से अपेक्षा रखें पर उस अपेक्षा की पूर्ती ना हो तो अपने आपको उपेक्षित महसूस ना करें नमबर बन हमने किसी से अपेक्षा रखी जैसे अभी आपने शवाल किया अपेक्षा से किया कि भी ना अपेक्षा से? सबसे पहले तो आप आई अपेक्षा रख करके कि आज संका समधन में मैं जा रही हूँ हूँ मेरा नमबर आना चाहिए और नमबर आना चाहिए तो मैं प्रशन रखी हूं महराज जी मेरे प्रशन का, सही उत्तर दे, थोड़ा लंबा उतर दे, ये भी आपकशा होगी नहीं महराज जी, ऐसा तो नहीं सुन थे सही उत्तर दे, मुझे संतुष्ट करे कुछ न कुछ आपकशा होगे संपोर्ज, अगर आपके सवाल को मैं टाल दिया होता है और ये कहता है कि एक दिन पहले ये सवाल आया है दो साइध आपके चेरे का राज एक पल के लिए दु՝ा हूता है होता ना पर उतना दुख नहीं होता है जितना किसी और के पास आप अपिक्षा ले करके जाते है आप यही सोचते कि ठीक है हमको पता करके प्रश्ण करना चाहिए है ना यहां आपकी अपेक्षा की पूरती हुई प्रश्णता है पर कदाचित अपेक्षा की पूरती ना हो तो उतनी खिंडता नहीं है क्योंकि यहाँ अपेक्षा के साथ एक दूसरे प्रकार की भावना जुड़ी वी है लेकिन आम जीवन में हम किसी के प्रती कोई अपेक्षा रखते हैं तो अपेक्षा कुछ जरुवत से ज़्यादा हो जाती यदि उस अपेक्षा की पूरती नहीं होती तो हमारा मन दुखी हो जाता अपने आपको उपेक्षित महसूस करने लगता है तो इससे बचने का यह रास्ता है कि आप अपेक्षा रखिये पर अपेक्षा की पूरती नहों तो अपने आपको उपेक्षित महसूस करना बंद करें कोई दूसरा हम से अपेक्षा रखे तो उसकी कभी उपेक्षा ना करे यथा संभव उसकी उपेक्षा की अपेक्षा की पूर्ति करे यह सही है कि सारी दुनिया की अपेक्षाओं की पूर्ति कोई नहीं कर सकता लेकिन वो मेरे पास कोई अपेक्षा लेकर आया है तो जितना मैं उसे कर सकता हूं उतना करूँ और यदिर करने की इस्थिति नहीं है तो अत्यनत बिनम्रता से अपने इस्थिति को स्पष्ट कर दे जीवन विवस्थित बना रहेगा दोनों तरफ दुवधाएं हावी नहीं हो